आईए आज आपको कुछ अपने लिखे हुए दोहे सुनाते हैं आप भी आनंद लीजिए मन में आता है लिख लेते हैं और अपने मन को ही सुनाया करते हैं अज मन हुआ अगर आपको अच्छे लगते हैं तो हमारा मुच्छा बर्दन करना साइद आगे भी कुछ ऐसे ही मम ही में स्री राम है आप ही कोई और सब की अपनी अपनी सोच है किसी के मन में कोई बसा है किसी के मन में कोई बसा है वो हमारे मन में तो प्रभु सी राम ही है तो हम तो बस राम को ही अपना मान कर उन्हीं के ध्यान में मस्त रहते हैं जहां धूप वहां छाओ नहीं जहां छाओ नहीं धूप सागर तट हम भी को मिले मिन पानी के फूप आपने देखा होगा कि जहाँ पर धूप होगी वहाँ छा नहीं होती और जहाँ पर छा होगी वहाँ धूप नहीं होगी यह प्रकृतिका नियम है कि जहाँ धूप है वहाँ छा होने की कोई बात ही नहीं है और जहाँ छा है वहाँ धूप नहीं होगी आप सागर के किनारे च में होता है वोग आपकी तो बहुत गहरे में होता है प्रकर्दी का नियम है जैसी जिसमें बाढ़ है वैसा उसका रंग गंगा गंदी हो गई मिलनाली के शंग जिस बिक्ति में जैसे भाव की बाढ़ है वह बिक्ति वैसा ही दिखाई देता है वैसा ही क्रिया कर्ब करता रहता है इसे किसी के कोई समझाने या बताने की जरूत नहीं है वह अपने भाव की बाढ़ से ही बहा करता है और वैसा ही क्रिया कलाब करता रहता है गंगा जी को भी आप देखें कि गंगा जी कितनी परमपवित्र है इमाचल से निकलती है इमाले से निकल करके गंगोत्री से जब निरतर बढ़ती रहती है और मौसमी बरसात आती है तो उनमें भी बाढ़ आ जाती है और वो बाढ़ नदी नालों की होती है इमाले की नहीं होती है इमाले से पलत्रधारा छोटी से निकलती है लेकिन जो बरसात का पानी जो बाढ़ में आता है वो नदी और नालों का हो की इच है लोग गए सब भूल दुनिया के वल देखती खिले हुए ही फूल